Hello everyone, good morning all of you. Welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC PET का कट ऑफ और कितने नंबरों से होगा क्वालीफाई। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले उसके कट ऑफ और कितने नंबर से क्वालीफाई होंगे इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ पढ़ाई के साथ साथ जो है प्रिपरेशन या स्ट्रेटजी भी जानना आपको बहुत आवश्यक है। मैंने इसका सिलेबस भी टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है कि जिन स्टूडेंट को इसका सिलेबस नहीं पता है पहले जाकर इसका सिलेबस देख लेंगे, डाउनलोड भी कर सकते हैं। गाइस, सिलेबस जानकारी होने से आप वही पढ़ेंगे जो आपके एग्ज़ाम में आने वाला है, अन्यथा आप लोग ऐसी चीज़ें भी पढ़ लेते हैं जो आपके एग्ज़ाम के लायक नहीं रहता है। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ से जाके जो है आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड, अगर आप इसका टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेस्ट बुक का जो है लिंक दे दूंगा, वहां से जो है आप डाउनलोड करोगे तो दो सौ सत्तर रुपये का पड़ेगा, वरना आपको तीन सौ तीन सौ रुपये का पड़ेगा। ठीक है, थर्टी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। उसमें लगभग बारह हज़ार टेस्ट है और पीटी की सबसे अच्छी तैयारी वहां से आपकी हो सकती है। तो चलिए अब हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC PET का कट ऑफ और कितने नंबरों से होगा क्वालिफाई। तो आपके खिदमत में एक जो है मैं पेश करता हूँ। ना पूछ कि मेरी मंजिल कहाँ है, ना पूछ कि मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है, ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ये मैंने किसी से नहीं खुद से वादा किया है। ओके गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्टेड। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस बार जो है कट ऑफ बढ़ सकता है। क्यों? UPSSSC PET 2021 के लिए जल्द होगा परीक्षाओं का आयोजन और भारी संख्या में आवेदन की वजह से बढ़ सकता है कट ऑफ। तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिल सकता है कि इस बार जो है कट ऑफ थोड़ा हाई रहने वाला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा संख्या में जो है फॉर्म अप्लाई हुए हैं। मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में पहली बार हो रही UP subordinate service selection commission UP triple S C के प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट पीटी के लिए 21 लाख आवेदन हुए हैं और इसकी आवेदन प्रक्रिया हाल ही में समाप्त हुई थी और अब अभ्यर्थी जो है परीक्षा का इंतज़ार कर रहे हैं। अगर आपने भी इसके लिए आवेदन किया है और पहली बार रही इस परीक्षा में पासिंग मार्क्स और कट ऑफ को लेकर कन्फ्यूजन में है, तो ये आर्टिकल आपको कन्फ्यूजन दूर कर देगा। और इसके साथ ही पीटी परीक्षा की तैयारी के लिए आप जो है UPSSSC PT free course से भी जुड़ सकते हैं।
अब आपको बताता हूँ पीटी के लिए हुए बम्पर आवेदन। इसके बाद कट ऑफ के बारे में मैं आपको बताऊंगा। उत्तर प्रदेश में अब ग्रुप बी और ग्रुप सी की नौकरी में आवेदन के लिए UPSSSC परीक्षा में उत्तीर्ण होना जरूरी है। कई महत्वपूर्ण पदों के लिए इस परीक्षा को पास करने की अनिवार्यता को देखते हुए पीटी से 2021 के लिए भारी संख्या में युवाओं ने आवेदन किए हैं और इन पदों के लिए इतनी संख्या में आवेदन को देखते हुए कई अभ्यर्थियों के मन में यह सवाल उठ रहा है कि इस परीक्षा में कट ऑफ क्या होगा और इसे किन आधारों पर निर्धारित किया जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट के मन में कन्फ्यूजन आने लगा कि किस तरीके से इसको क्वालीफाई किया जाएगा। अब यहाँ पे जो है मेन बात UPSSSC PET 2021 का कट ऑफ इन बिंदुओं पर निर्भर करेगा। तो पहला पॉइंट देख सकते हैं, आवेदकों की संख्या यानी कैंडिडेट कितने फॉर्म जो है अप्लाई किए हुए हैं। यदि आवेदकों की संख्या अधिक है तो कट ऑफ भी अधिक होगा, यहाँ पे आपको मेंशन कर दिया गया है। कुल रिक्तियाँ, रिक्तियाँ जितनी भी अधिक होंगी कट ऑफ उतना ही कम होगा, इसलिए कट ऑफ सीधे कुल रिक्तियों पर निर्भर करता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ देख सकते हैं जितनी रिक्तियाँ होंगी, जितनी अधिक होंगी उतना ही कट ऑफ क्या होगा, कम होगा। मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर्ड, एक अभ्यर्थी द्वारा परीक्षा में प्राप्त अधिकतम अंक भी उस वर्ष कट ऑफ का प्रभावित करते हैं। अब यहाँ से जो है देखिए एक अनुमानित कट ऑफ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। UPSSSC PET 2021 के लिए अनुमानित कट ऑफ, इस परीक्षा के लिए करीब 21 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। क्योंकि ये परीक्षा राज्य में सभी नौकरियों के लिए अनिवार्य है तो उम्मीद है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी पास होंगे और इस वजह से यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इस परीक्षा का कट ऑफ जो है 67 से 75 नंबर के बीच रह सकता है। तो कट ऑफ काफ़ी हाई रहने वाला आप लोग देख सकते हैं, यानी 67 से 75 के बीच रह सकता है। तो ये आपको जानकारी मिल, मिल पा रही है जो कि सबसे अहम है। अब मैं आपको यहाँ बता सकता हूँ परीक्षा से संबंधित जो महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं। इस परीक्षा में टोटल 100 मार्क्स के 100 प्रश्न आएंगे, ठीक है, और इनको हल करने के लिए 120 मिनट आपको समय मिलेगा, यानी 2 घंटे का समय, 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के। और साथ में आपको जो है निगेटिव मार्किंग भी मिलेगी, जो प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.25 मार्क्स काट लिए जाएंगे, यानी जो है 1/4 यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी है। गलत उत्तर देने पे आपका क्या होगा, 0.25 मार्क्स काट लिए जाएंगे। तो ये रहा आज का जो समरी मैंने आपके साथ पेश किया। मैंने इसमें आपको कट ऑफ के बारे में बताया जो कि 67 से लेकर 75 के बीच में वेरी कर रहा है या लाई कर रहा है। और उसके बाद जो है इसमें मैंने आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड जो जानकारी दी, सिलेबस के बारे में भी आप कहेंगे तो अलग से वीडियो बना दूंगा और उसका पीडीएफ जो है मैं आपको Telegram चैनल पे दे दिया हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लीज़ आप सभी से निवेदन है कि टेस्ट बुक का टेस्ट जरूर ज्वाइन कीजिए, जिसमें आपको दो सौ सत्तर रुपये में, जिसकी वैलिडिटी तीन सौ पैंसठ दिन की है और लगभग बारह हज़ार एग्जाम आपको मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव you all.